मैं तो उधर जा रहा हूँ।
मैं भी उधर जा रही हूँ।
Good morning class second. तो बच्चों सब्जेक्ट है आपका English one, so please open your English one book. तो इसमें देख लेते हैं आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आप अपनी English वन की बुक ओपन करिए और इसमें देखिए। तो इसमें आज हम पढ़ने जा रहे हैं, एक हमारे पास राइम है जिसे हम पोयम भी बोलते हैं। तो एक पोयम हम पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है The Swing. तो सबसे पहले काम है आपका कि आप अपनी बुक ओपन करके रख दीजिए अपने सामने और साथ ही साथ आपको मेरे साथ ये पोयम रीड भी करनी है, ठीक है। तो देखिए, how do you like to go up in a swing. आप भी बोलेंगे साथ में, how do you like to go up in a swing, up in the air so blue. Oh I do think it is the pleasantest thing ever a child can do. Up in the air and over the wall, till I can see so wide, rivers and trees and cattle and all over the countryside. आप बोलेंगे साथ साथ, till I look down on the garden green, down on the roof so brown, up in the air I go flying again, up in the air and down. तो एक ये बच्ची है जो झूले में बैठ के कुछ बातें सोच रही है कि झूले में बैठना कैसा लगता है झूले में बैठने के बाद। तो वही है यहाँ पे अपनी मन की जो बातें हैं वही यहाँ पर बोली गई हैं, ठीक है। तो देखिए अब ध्यान से सुनिए एक एक लाइन का मीनिंग क्या है। How do you like to go up in a swing. जब आप एक झूले में बैठते हैं तो आपको कैसा लगता है झूले में बैठ के? अप मतलब ऊपर, जब हमारा झूला हम झूलते हैं तो वो कभी आगे होता है, कभी पीछे होता है, कभी वो ऊंचाई पे जाता है, कभी नीचे आता है। तो कैसा लगता है एक झूले में बैठकर ऊंचे ऊंचाई पे जाना? How do you like to go up in a swing. आपको झूले में बैठकर ऊंचाई तक जाना कैसा लगता है? Up in the air so blue. जब हमारा झूला ऊंचा उड़ता है, ऊपर उठता है ऊपर की तरफ, तो हमें अपने ऊपर ऊंचाई से हमें क्या दिखाई देता है? अपने ऊपर ब्लू कलर का स्काई दिखाई देता है। एयर सो ब्लू, जब हम एयर में झूला हमारा हिलता है हवा में, तो जब हम ऊंचाई की तरफ उठते हैं तो हमारे सर के ऊपर क्या रहता है? ब्लू आसमान, ब्लू स्काई रहता है, ठीक है। आप यहाँ पे पिक्चर भी देख सकते हैं ये। Oh I do think it is the pleasantest thing. Oh I do think मतलब मुझे ये लगता है कि ये सबसे मतलब खुशी देने वाली क्या है, चीज़ है। किसी भी बच्चे के लिए झूले पे बैठ के दूर दूर तक झूले को झुलाना क्या है, सबसे खुशी देने वाली चीज़ है। Ever a child can do. तो ये कोई भी बच्चा कभी भी झूले में बैठ के इस चीज़ को क्या करना चाहेगा, इसको करना चाहेगा, झूले पे बैठना चाहेगा, कभी भी कोई भी बच्चा ऐसा करना चाहता है, ठीक है। Up in the air and over the wall, up in the air and over the wall. हमारा झूला कभी क्या होता है, हवा में ऊपर जाता है, और अगर कभी कोई दीवारें होती है तो उसके ऊपर से भी झूला हमारा हिलता है, उठता है ऊपर नीचे आता है। तो हमारा झूला हवा में ऊंचाई तक जाता है। फिर अगर कहीं पे कोई वॉल या दीवार होती है तो उस तक हमें लगता है कि उस तक भी हमारा झूला जा रहा है। Till I can see so wide, मतलब जब हम झूले में झूलते हैं तो क्या होता है, आपने भी झूले में झूला होगा, तो जब हम दूर दूर तक झूला हमारा हिलता है तो क्या होता है, हमें दूर दूर की हमें जगह क्या दिखाई देती है, फैली हुई दिखाई देती है। मतलब एक पूरा चौड़ाई में जितनी भी कोई दूर दूर तक जगह होती है हमें वो क्या होती है, दिखाई देती है, ठीक है। Rivers and trees and cattle and all, तो क्या क्या देख सकते हैं हम झूले में बैठ के? रिवर्स दिखती हैं हमें, नदियाँ दिखती हैं, ट्रीज दिखते हैं, पेड़ नज़र आते हैं, एंड कैटल एंड ऑल, तो हमें वो जानवर नज़र आते हैं जो क्या करते हैं, कैटल, जो जानवर क्या होते हैं, घास में चरते हैं, जैसे गाय हो गई, भेड़ हो गई, बकरी हो गई, तो कैटल्स, इनको कैटल्स बोला जाता है, हिंदी में इनको बोलते हैं मवेशी, ठीक है। ओवर द कंट्री साइड, और जो जैसे कि फॉरेन कंट्रीज़ होती हैं तो कंट्री साइड होते हैं, तो कंट्री साइड क्या होते हैं, कंट्री साइड में शहर से दूर जैसे गांव होते हैं, तो फॉरेन कंट्रीज़ में भी शहर से दूर कुछ कुछ जगह बसी होती हैं, जैसे कि हम लोगों के यहाँ पर गांव होते हैं, तो उसी तरह से बड़ी बड़ी सिटीज़ में कंट्री साइड होते हैं, जब फार्म होती हैं जहाँ जानवर होते हैं, हॉर्स हो गए आपके, गोट्स हो गई आपकी, तो इस तरह से जानवर पाले जाते हैं, तो वो कंट्री साइड होता है, ठीक है। Till I look down on the garden green, और झूले में बैठ के मैं नीचे गार्डन भी देखता हूँ तो कैसा दिखता है, ग्रीन गार्डन नज़र आता है। Down on the roof so brown, और जब हम छत में नीचे की तरफ देखते हैं तो क्या दिखता है हमको, सो ब्राउन, ब्राउन किसके यहाँ पे आया है, ब्राउन से मतलब है यहाँ पे मिट्टी से, ठीक है, तो वो हमें नज़र आती है। Up in the air I go flying again, और फिर से मैं क्या करता हूँ, अपने झूले को ज़ोर ज़ोर से झुलाता हूँ और फिर से हवा में ऊंचा उड़ने लगता हूँ। Up in the air and down, कभी झूला मैं ऊपर को झूलता हूँ, अप इन द एयर हवा में ऊपर को उड़ता है कभी और कभी नीचे को, ठीक है। तो ये एक स्टोरी है स्विंग की है, क्या क्या स्विंग में क्या क्या मज़े करते हैं बच्चे, कैसा कैसा फील होता है, तो उसी के लिए ही ये पोयम आपको दी गई है। तो आपने क्या करना है, अभी मैंने आपको इसे पढ़ा दिया है। आज आपका काम है कि आपने सबसे पहले आपने डेट डालनी है। डेट डालने के बाद आप जैसे आप काम करते हैं क्लास वर्क डालना है। सब्जेक्ट आपका है जो English वन है और लेसन का नाम है आपका The Swing मतलब पोएम। तो आपने लेसन का नाम डालना है और आपने ये कंप्लीट पोएम अपनी कॉपी में लिखनी है और इसमें से आपने फाइव या सिक्स लाइंस जो हैं आपने लर्न करनी है, ठीक है। तो इसे लिखेंगे और लर्न करेंगे और राइटिंग अच्छी सी बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद इसमें हम आगे बढ़ेंगे, इसकी जो भी एक्सरसाइज है उसको हम करेंगे।